दोस्तों, vodafone idea की बात करें तो कंपनी ने क्वार्टर फोर के रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया है। कंपनी लगातार लॉस में बनी हुई है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप देखें तो आगे की क्या संभावना कुछ पॉजिटिव दिख रही है उसको समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे मैनेजमेंट की तरफ से कुछ बड़े फैसले लिए जा रहे हैं, उसको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे जो बड़ी बात है कि vodafone idea को काफ़ी बड़ा फंड मिला पिछले दिनों, जिसका इस्तेमाल वो आने वाले समय अपने बिजनेस को बढ़ाने में करेंगे। वो काफ़ी पिछड़ गए और सब्सक्राइबर लगातार कम हो रहे क्योंकि उनके पास फाइव जी टेक्नोलॉजी नहीं है। ऐसे में क्या vodafone idea सर्वाइव कर जाएगा और आने वाले इसमें क्या ये एक बड़ा मल्टीबैगर साबित हो सकता है, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ अगर हम gtl infra की बात करें तो कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट को डिक्लेयर किया है। रिजल्ट अभी भी बहुत कमज़ोर है, कंपनी भारी लॉस में भी है और बहुत ज़्यादा रिस्क है। लेकिन क्या ये छोटा सा स्टॉक कुछ कमाल कर सकता है? आने वाले समय क्या ये स्टॉक आठ से दस रुपये तक जा सकता है या फिर आने वाले समय दस से बीस पैसा होने वाला है? क्या यहाँ पे इन्वेस्टमेंट डूबने की भी संभावना है? इन सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले vodafone idea की बात कर ले तो सैटरडे को 13.25 के आसपास क्लोजिंग रही, मामूली सी तेज़ी के साथ में। अभी देख सकते हो कि स्टॉक थोड़ा ठीक तो लग रहा है, इसमें बड़ी तेज़ी तो अभी बनी नहीं है, लेकिन रिजल्ट के बाद पॉजिटिव संभावना जरूर बनी है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले 10 साल के हिसाब से इसने 84% का निगेटिव रिटर्न दिया है, यानी जिसने 10 साल में निवेश किया होगा उसको भारी लॉस हो रहा है। लेकिन 5 ईयर के हिसाब से 12% की तेज़ी बनी है। पिछले दो साल में इसने 42% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, लेकिन पिछले एक साल में इसने 89% का शानदार रिटर्न दिया, यानी जिसने साल भर पहले निवेश किया होगा उसका इन्वेस्टमेंट लगभग डबल हुआ है। लेकिन पिछले छः महीनों में यहाँ पे 8% की गिरावट हो चुकी है। पिछले एक महीने में 3% की तेज़ी बनी है, लेकिन वन वीक के हिसाब से 5% की तेज़ी है। ओवरऑल देखें तो प्रदर्शन ठीक है उनके लिए जिन्होंने अभी रिसेंटली थोड़ा निवेश किया है, तो शॉर्ट टर्म में पैसे कमाने का मौका जरूर मिला है। अगर हम इसके रिजल्ट की बात करें तो देख सकते हो कि मार्च 2023 में रेवेन्यू 10,626 करोड़ के आसपास था, जो इस समय थोड़ा सा बढ़ के 10,639 करोड़ तक पहुंचा है। तो ईयर ऑन बेसिस पे मामूली सा रेवेन्यू बढ़ा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रेवेन्यू फिर से कम हुआ है, क्योंकि पिछले क्वार्टर में क्वार्टर थ्री में 10,698 करोड़ के आसपास था। वैसे तो लगभग रेवेन्यू एक जैसा ही है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थोड़ा सा कम हुआ है। ये बात निराशाजनक है। बात करें लॉस की तो मार्च 2023 में 6,419 करोड़ के आसपास लॉस था और सितंबर में ये लॉस बढ़ के 8,738 करोड़ तक पहुंच गया था। इस बार मार्च में 7,675 करोड़ का लॉस है। दिसंबर में 986 करोड़ का लॉस था। तो यहाँ पे लॉस बहुत ज़बरदस्त बढ़ा है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख ले या ईयर ऑन बेसिस पे देख ले तो कंपनी का लॉस बढ़ा है और ये एक बहुत बड़ा एक तरह से इसको हम माइनस पॉइंट समझ रहे हैं। इसके अलावा इसका नेटवर्थ निगेटिव है जो लगातार बढ़ रहा है। 2020 में कंपनी का नेटवर्थ पॉजिटिव था 5,980 करोड़, लेकिन इस समय 74,359 करोड़ निगेटिव है और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इसके लिए। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है वोडाफोन मैनेजमेंट की तरफ से, जो यहाँ पे बातें निकल के आ रही है कि कंपनी 5G सर्विस को तेज़ी से आगे बढ़ाना चाहती है और जो पिछड़ गए उस लिस्ट में वो आगे आना चाहते हैं, तो इसीलिए करीब 55,000 करोड़ का आने वाले तीन सालों में वो निवेश करेंगे और अपनी सर्विस को मजबूत करेंगे। तो फ्राइडे को सीईओ अक्षय मुंद्रा की तरफ से जो बड़ा बयान निकल कर आएगा, कंपनी पचास हज़ार से लेकर पचपन हज़ार करोड़ का आने वाले तीन साल में खर्च करेगी और अपनी फोर जी सर्विस हर जगह पे पूरी तरह से शुरू कर देगी और फाइव जी सर्विस को भी लॉन्च कर दिया जाएगा बड़े बड़े शहरों में और धीरे धीरे उसको सभी जगह पे बढ़ा दिया जाएगा। यानी कुल मिला के पूरी कमर कस ली है आने वाले समय अपने बिजनेस को बढ़ाने की। एक जो अच्छी खबर इस रिजल्ट के दौरान, तो इनका जो ए आर पी यू है वो बढ़ा इस बार। क्वार्टर फोर के दरमियान ए आर पी यू देखें तो वन हंड्रेड फोर्टी सिक्स रुपीज़ रहा है, जो देख सकते हो कि पिछले क्वार्टर में क्वार्टर थ्री में वन हंड्रेड फोर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास था और पिछले क्वार्टरों की बात करें तो देखिए वन हंड्रेड फोर्टी टू और वन हंड्रेड थर्टी नाइन रुपीज़ के आसपास, यानी लगातार देखें तो ए आर पी यू बढ़ा है। ये अच्छी बात है कि कंपनी का जो रिवेन्यू है थोड़ा सा जनरेट हो रहा है। तो ये ग्यारहवा आप देखें तो क्वार्टर फोर के दरमियान ये ग्यारहवा है जो एक क्वार्टर है जब देखें तो इनका ए आर पी यू लगातार इंक्रीज हो रहा है, जिससे थोड़ी सी राहत ज़रूर मिली है। फोर जी सब्सक्राइबर की संख्या भी कुछ बढ़ी है, one hundred twenty six point three million के आसपास रहा है, जिसमें पॉइंट फाइव परसेंट की वृद्धि हुई है। पिछले क्वार्टर में ये one hundred twenty five point six million के आसपास था। तो ये एक राहत तो है कि कस्टमर बेस जो गिरे थे लगा उसमें थोड़ी सी ठहराव से ही और थोड़ी सी वृद्धि भी हुई है। लेकिन दूसरी तरफ देखें तो कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ ने यहाँ पे सेल की रेटिंग दी है और यहाँ पे देख सकते हो कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ का कहना है कि स्टॉक हाई रिस्क और हाई रिवॉर्ड का मौका दे रहा है। ब्रोकरेज हाउस ने कहा है कि स्टॉक में अगर तेज़ी आती है तो यह तेईस तक जा सकता है। हालांकि बैंक ऑफ अमेरिका ने वोडाफोन के लिए 14.5 का टारगेट प्राइस दिया है और बैंक ऑफ अमेरिका का मानना है कि लोकसभा चुनाव के बाद दूरसंचार में 20 से 25 प्रतिशत की यहाँ पे वृद्धि देखने को मिल सकती है। तो जब प्राइस बढ़ेगी उस वजह से देखें तो थोड़ा सा इसमें बेनिफिट देखने को मिल सकता है। तो पिछले महीने एफ पी ओ लाया गया था जिसमें इलेवन रुपीज़ की प्राइस रखी गई थी, लेकिन seven point two percent premium पर खुला था। तो देख सकते हो कि यहाँ पे रिस्क के साथ में संभावना बनी हुई है, रिस्क ले सकते हो तो आप निवेश कर सकते हैं। ये अभी पूरी तरह से रिस्क के ऊपर स्टॉक है क्योंकि कंपनी भारी भरकम लॉस में, लेकिन कोशिश कर रही है इस पूरी मुसीबत से बाहर निकलने की। प्राइस काफ़ी कम है तो इससे ज़्यादा नीचे जाने की संभावना नहीं है क्योंकि काफ़ी बड़ा फंड मिला जिसका इस्तेमाल ये अपने बिजनेस को बढ़ाने में कर सकते हैं।
अब चलते हैं हम gtl infra की तरफ, तो 1.60 पर क्लोजिंग थी। अब ये स्टॉक देखते तो सीमित दायरे में ट्रेड करा है और आप देख सकते हो इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क है। ये आप काफ़ी समय देखें तो प्राइस लगभग उसी के आसपास है और थोड़ा थोड़ा गिर ही रही है, प्राइस बढ़ नहीं रही है। आप देखें तो 26 अप्रैल को 1.75 के आसपास थी, जो इसमें 1.60 के आसपास आई है और इंट्राडे में 1.50 तक भी चली गई थी। वैसे आप देख सकते हो कि अगर इसको पहले कंपेयर करें 13 मार्च 2024 तक तो प्राइस आज के आसपास ही है, यानी इसमें कोई बड़ी ज़्यादा अप डाउन देखने को नहीं मिल रही है, तो कोई फ़ायदा ज़्यादा देखने को कहीं मिल नहीं रहा है। अब इसके रिजल्ट की बात करें तो आप देखो कि मार्च 2023 में सेल्स 378 करोड़ के आसपास था। इस बार जो मार्च क्वार्टर में देखें तो सेल्स 331 करोड़ के आसपास आया, यानी कंपनी का सेल्स गिरा ईयर ऑन बेसिस पे। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो पिछले क्वार्टर में 338 करोड़ के आसपास था, तो बिल्कुल कंपनी का रिवेन्यू गिरा है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख ले या ईयर ऑन बेसिस पे देख ले। तो इसके अलावा कंपनी के खर्च में वृद्धि हुई है। पिछले क्वार्टर में 242 करोड़ के आसपास था, जो इस बार बढ़ के 291 करोड़ तक पहुंच गया है। पिछले क्वार्टर में 263 करोड़ के आसपास है। तो एक तरफ तो रिवेन्यू गिरा, लेकिन सामने खर्च भी बढ़ गया है, चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख ले या ईयर ऑन बेसिस पे देख ले, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। इसके अलावा ऑपरेटिंग रिवेन्यू बहुत ज़बरदस्त गिरा है। मार्च 2023 में जहाँ पे 136 करोड़ के आसपास था, वो इस समय मार्च 2024 में मात्र 40 करोड़ के आसपास रह गया है। पिछले क्वार्टर में ये 75 करोड़ के आसपास था। तो ऑपरेटिंग रिवेन्यू लगातार गिर रहा है और बहुत तेज़ी से गिर रहा है। ये सबसे बड़ी चिंताजनक बात है। यानी देख रहे हैं कि कंपनी का बिजनेस लगातार कमज़ोर होते जा रहा है और ये एक तरह से आने वाले समय बहुत बड़े रिस्क की तरफ दिखाई दे रहा है। और अदर इनकम माइनस ट्वेल्व करोड़ रही है इस बार। दूसरी तरफ अगर हम बात कर लें इसके नेट प्रॉफिट की, तो ये देख सकते हो कि इस बार 215 करोड़ का भारी भरकम लॉस हुआ है कंपनी को। वैसे मार्च 2023 में कंपनी को 756 करोड़ का बड़ा लॉस था, उस हिसाब से ईयर ऑन बेसिस पे लॉस जरूर कम हुआ है, लेकिन पिछले क्वार्टर में दिसंबर में 195 करोड़ का ही लॉस था और सितंबर क्वार्टर में ये लॉस 170 करोड़ के आसपास था और जून में ये 102 करोड़ के आसपास था। तो जून क्वार्टर से लगातार लॉस बढ़ ही रहा है और लगभग डबल हो चुका है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये लॉस मेकिंग कंपनी है, लगातार लॉस में बनी हुई है और ये जो इस तरह से सिग्नल जो है वो काफ़ी कमज़ोर दिखाई दे रही है। इसके लिए अगर हम इसको ईयर ऑन बेसिस भी देखें तो भी आपको समझ में आएगा कि बिजनेस डाउन ही हो रहा है। मार्च 2021 में जहाँ पे सेल्स 1410 करोड़ के आसपास था पूरे साल का, वो मार्च 2024 में घट के 1372 करोड़ तक पहुंच गया और खर्च बढ़ा है 983 करोड़ के आसपास था मार्च 2021 में, जो 1006 करोड़ तक पहुंच गया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखे तो मार्च 2021 में 427 करोड़ के आसपास था, जो इस समय गिर के 366 करोड़ तक आ गया। नेट प्रॉफिट की बात करें तो बारह सौ इकहत्तर करोड़ का लॉस था मार्च 2021 में, जो इस समय मार्च 2024 में 681 करोड़ के आसपास है। तो ऐसे ईयर ऑन बेसिस पे देखें तो कंपनी ने लॉस को काफ़ी कम किया है, लेकिन जिस तरह से पिछले 3-4 क्वार्टर से लॉस फिर बढ़ने लगा है, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और ऐसे में कह सकते हैं कि ये स्टॉक रिस्की है बिल्कुल।
और जो सबसे बड़ा रिस्क है वो है प्रमोटर होल्डिंग, जो मात्र three point two eight percent है, यानी यहाँ से प्रमोटर बिल्कुल गायब ही दिखाई दे रहे, प्रमोटर इसमें है ही नहीं। दूसरी तरफ एफ आई ने इन्वेस्टमेंट लगभग थोड़ा सा बढ़ा दिया है, दिसंबर में पॉइंट वन जीरो परसेंट की होल्डिंग थी जो मार्च में पॉइंट वन टू परसेंट हुई है, तो थोड़ा सा मामूली सा एफ आई का निवेश है। और देख सकते हो कि डी आई लगातार अपनी होल्डिंग कम करे, सितंबर में forty five point one seven percent की होल्डिंग थी जो दिसंबर में घट के forty four point one two four two percent पर आ गई और मार्च आते थे forty three point two five percent पर आ गई। और इसमें भी वो बहुत सारे बैंक वगैरह है जिन्होंने लोन दिया हुआ है, उसके बदले में इक्विटी ली हुई है। तो कुल मिला के डी आई लगातार यहाँ पे कम हो रहे और जनरल पब्लिक की होल्डिंग बढ़ रही है। Fifty one point four two percent की होल्डिंग थी सितंबर में, जो दिसंबर में fifty two point one nine percent हो गई और मार्च आते fifty three point three five percent हो गई। तो ये स्टॉक प्योरली रिस्की है और ऐसे में मुझे लग रहा है कि आपको इसमें निवेश नहीं करना चाहिए, इसमें से आपका इन्वेस्टमेंट जो भी है उसको निकाल देना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा रिस्की लग रहा है और इसमें ज़्यादा प्रॉफिट की संभावना भी नहीं दिख रही है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.